कोरल रीफ्स जिन्हें समुद्र के वर्शावन कहा जाता है, हमारे ग्रह के सबसे विविध और अद्भुत पारिस्थितिक तंत्रों में से एक हैं। ये पानी के नीचे की चमतकारी सनरचनाएं महासागर की सतह के केवल एक प्रतिशत हिस्से पर फैली हुई हैं, लेकिन ये लगभग 25 प्रतिशत समुद्री प्रजातियों को सहारा देती हैं। कोरल रीफ्स केवल सुंदर प्राकृतिक द्रिश्य ही नहीं है, बलकि वे कई महत्वपूर्ण लाभ प्रदान करते हैं। कार्बन संतुलन रीफ्स कार्बन डायोन उकसाइड के स्तर को नियंतरित करने में मदद करते हैं, जो जलवायू परिवर्तन के प्रभाव को कम करता है। अपने महत्व के बावजूद कोरल रीफ्स अभूत पूर्व चुनोतियों का सामना कर रहे हैं। जलवायू परिवर्तन बढ़ते समुद्री तापमान से कोरल ब्लीचिंग होती है, जिसमें कोरल अपने सहजीवी शैवाल को निकाल देते हैं, जो उन्हें रंग और उर्जा प्रदान करते हैं। लंबे समय तक यह स्थिती बनी रहने पर कोरल मर जाते हैं। 1. प्रदूशन कोरल सनरचनाओं को नुकसान पहुचाते हैं और समुद्री जनसंख्या को असंतुलित करते हैं। 1. महसागर अमली करण महसागरों द्वारा अधिक सी ओ टू अवशोशित करने से पानी की पी एच स्तर कम हो जाती है, जिससे कोरल कमजोर हो जाते हैं। 1. तटिय विकास, शहरी करण और समुद्र तटिय क्षेत्रों में निर्मान परियोजनाएं कोरल आवासों को नश्ट कर देती हैं। लोगों को प्रभावित किया जा सकता है, जिनके लिए समुद्री भोजन प्रोटीन का मुख्य स्रोत है। जोखिम में वृद्धी, तटिय समुदाएं अपने प्राकृतिक तूफानी अवरोधकों को खो देंगे, जिससे आपदाओं का खतरा बढ़ जाएगा। कोरल रीफ्स के संरक्षन के लिए निम्नलिखित प्रयास महत्वपूर्ण है, जलवायू परिवर्तन से लड़ें, ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन को कम करना और नवी करणिये उर्जा की ओर बढ़ना जरूरी है। सतत प्रथाओं को बढ़ावा दें, मचली पकड़ने और क्रिशी के पर्यावरण अनुकूल तरीके अपनाना आवश्यक है। समुद्री संरक्षित क्षेत्र MPA इस स्थापित करना सुनिश्चित करता है कि रीफ्स मानव हस्तक्षेप से मुक्त क्षेत्र में रहें। कोरल रीफ्स केवल एक द्रिश्य चमतकार नहीं है। वे ऐसे पारिस्थितिक तंत्र हैं जो समुद्री जीवन और मानव समुदायों को सहारा देते हैं। हालांकि ये गंभीर खतरों का सामना कर रहे हैं लेकिन सामुहिक बैश्विक प्रयासों के माध्यम से हम इनका सनरक्षन कर सकते हैं। कोरल रीफ्स की रक्षा करना केवल पर्यावरणिय जिम्मेदारी नहीं है बलकि यह उस प्राकृतिक दुनिया के प्रति हमारी प्रतिबधता है जो हमें जीवन देती है।